सो हे गाइस, मैं हूं Chirag एक और वीडियो के साथ। तो देखिए आज मैं लेके आया हूं आपके लिए इकोनॉमिक्स के नोट्स। आपको पता है कि आपका पेपर है ट्वेंटी एट्थ मार्च को, लास्ट पेपर है इकोनॉमिक्स का। तो कई स्टूडेंट हैं जिनको कुछ ज़्यादा पार्ट आता नहीं है समझ में। देखिए यार रखना इकोनॉमिक्स है ना, समझने की चीज़ है, रटने की चीज़ नहीं है। लेकिन फिर भी लास्ट के दो दिन बचे हैं तो उसमें आपको कैसे करना है, थोड़े थोड़े शॉर्ट पार्ट्स एक तरीके से जल्दी जल्दी रिवाइज करने हैं। तो उसी के लिए मैं छोटे शॉर्ट्स लेके आया हूँ। ये यार रखना Macro economics के हैं, इसमें वन टू सिक्स चैप्टर के पार्ट कवर है। तो आपको जो नीचे है ना डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उसमें आपको तीन पीडीएफ मिलेगी, फर्स्ट सेकंड चैप्टर की, थर्ड फोर्थ की और फिफ्थ और सिक्स्थ की, ये अलग अलग मिलेगी। और Previous year के पेपर भी मिल जाएंगे जिसमें माइक्रो और मैक्रो के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। याद रखना मैं 2012 से लेके 2017 के है, तो इसको जरूर डाउनलोड कर लेना और इनको जरूर देख लेना। तो देखो मैं समझा देता हूँ कैसे, और अगर हो सका मुझे टाइम मिला तो मैं कल यानी 27 मार्च को क्या करूंगा, लाइव भी जरूर आऊंगा। 8:30 पर आने की कोशिश करूंगा, वैसे आऊंगा तो मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा, पर आप याद रखना 8:30 पर पॉसिबिलिटी है कि मैं आ जाऊंगा लाइव, जिससे आपको मैं पूरा ये मैक्रो का पार्ट समझा दूंगा। तो देखो इकोनॉमिक एजेंट क्या है, एडम स्मिथ फाउंडिंग फादर है, थोड़ा थोड़ा मैंने क्या कर रखा है, बोल्ड भी कर रखा है। एडम स्मिथ ने जो बुक लिखी an inquiry into the nature and cause of wealth of nation 1776 में। जेएम कीन्स कौन है, founding father of modern macro economics, याद रखना Macro economics के, क्योंकि पूरी मॉडर्न इकोनॉमिक्स के तो एडम स्मिथ है। तो इस तरीके से आप कुछ गलतियां करते हो। ग्रेट डिप्रेशन कब स्टार्ट हुआ, 1929 में। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, तो ये सारा पार्ट कवर है। इसके बाद एमसीक्यूज कवर है, एमसीक्यूज के आंसर भी साथ साथ में दे रखे हैं, ये देख सकते हैं। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिल सकते हैं, कुछ आपको फिल इन द ब्लैंक्स मिल सकते हैं, तो सारा कवर है। फिर Chapter 2 का पार्ट पूरा कवर है। इस तरीके से सारी पीडीएफ मिल जाएगी। देखो final goods, intermediate, consumption, capital, short short में दे रखा है। तो मोस्टली जो रटते हैं लोग उनके लिए है, और जिन्होंने समझा हुआ है तो उनके लिए और आसान है, क्योंकि एट the end क्या करना है, उनको जल्दी जल्दी रिवाइज करना है, तो लास्ट के 3-4 घंटे में सारा पार्ट रिवाइज हो जाएगा। फिर देखिए Chapter 3, फिर Chapter 4, इस तरीके से सारा पार्ट कवर कर रखा है। यहाँ पे ही आपको नीचे Chapter 4 भी दिख जाएगा जहां तक है, क्योंकि ये मैंने पिछले साल ही कवर कर लिए थे, पर पिछले साल मैंने शॉर्ट्स की वीडियो में दी थी, वीडियो में दिए थे, तो वहां आपको लिंक देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आजकल शॉर्ट्स में लिंक नहीं आता। फिर आपको Chapter 5 दिख जाएगा और Chapter 6 बी सी में दिख जाएगा। अगर इसमें 4 नहीं होगा तो एक बार देख लेना, बता देना, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। फिर Previous year के पेपर दिख जाएंगे जो आपको 2012 नहीं सॉरी 2013 से दिख जाएंगे, तो 2013 से 17 के सारे आपको पेपर दिख जाएंगे। एक चीज याद रखना कि इसमें आपका जो एक मार्केट आएगा, जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है, एक मिनट, हाँ जैसे ये Chapter 4 है theory of firm under perfect competition, ये तो है आपके कोर्स में, लेकिन एक चैप्टर है जो कि है नॉन कॉम्पिटिटिव मार्केट, वो आपके नहीं है। तो जब भी आपको कोई ओलिगोपॉली का क्वेश्चन दिख रहा है तो उसको मत लेना। को आपको एक मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का क्वेश्चन दिख रहा होगा तो वो भी मत लेना। और एक और बता देता हूं आपको, मोनोपोली का क्वेश्चन मत लेना, लेकिन परफेक्ट कंपटीशन के सारे क्वेश्चन देख लेना क्योंकि वो आएंगे ही आएंगे। तो ये आपकी रिवाइज के लिए है, ये जरूर मैं कल आपको प्रैक्टिस करके बता दूंगा, जितने भी पार्ट है वो आपको जरूर समझा दूंगा। तो मैं लाइव भी आऊंगा तो वो भी जरूर देख लेना। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, मैं सीए फाउंडेशन की भी फिर स्टार्ट करूंगा, थोड़ा सा आप एंजॉय करेंगे एग्जाम के बाद, उसके बाद जैसे रिजल्ट आएगा तो आप फाउंडेशन की तैयारी भी करने लग जाएंगे और रिजल्ट से पहले ही फाउंडेशन की तैयारी भी करने लग गए होंगे, यानी लग जाएंगे एक तरीके से। तो उसके लिए भी मैं आपको क्या करूंगा, सारी वीडियोस प्रोवाइड कराऊंगा। तो याद रखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर वीडियो को लाइक या शेयर नहीं किया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। ओके, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।